एक बार एक जंगल में बहुत खुमकार और शक्तिशाली शेर रहता था उस जंगल के पास एक गाव था जहां लोगों को पता था कि शेर कहां रहता है वो शेर उस घने जंगल में पेड़ों के नीचे रहता था वो शेर दिन बर जंगल में गुमता और शिकार करता और अपने शिकार को उन पेड़ों के नीचे बैठकर अराम सिखाता उसी जगह वहां और दो पेड़ थे जो काफी नए और ताजे थे वो दो पेड़ों को हड़िया और बचे मास की बदबू पसंद नहीं थी जो शेर वहां करता एक दिन वो दोनों पेड़ ने तै किया कि उस शेर को वहां से बगाना होगा ताके उन्हें अच्छी हवा मिले वहां एक पुराना पेड था जो उनकी सारी बाते सुन रहा था उस पुराने पेड ने उन्हें कहां ऐसी गलती मत करना क्योंकि वो शेर का डर ही है जो गावलों को हम सारे पेडों को काटने से दूर रख रहें पर वो दो पेड ये बात ना मानते हुए उस रात कहीं डरावनी आवाजे निकालने लगे एक दूसरों को धक्का देने लगे और शेर की निन खराब होने लगी ऐसा कुछ दिन तक चलता रहा आखिर वो शेर उस जगह को छोड़के वहाँ से चला गया दोनों पेडों को बहुत आंकार और गुरूर महसुस हुआ और इस बात की बढ़ाई करने लगे पर उस पूरानी पेड को पता था ये उनका अंत है बस कुछी दिनों की बात थी कि गावलों को पता चला कि शेर वहाँ से चला गया और उन्होंने आके पेड काड़ दिये वो दो पेड सबसे पहले थे कटने वाले कभी भी अपनी चतुराई पे ज्यादा घंबन मत करना बूड़े और समझदार की राए नजर अंदास मत करना